राजी रीम से दिल्ली एमस में सिफ्ट किये गए लालु प्रशाद यादव की तवियत में धीरे-धीरे सुधार हो रहा है। लालु की सिहत में सुधार बहुत धीमा है क्यूंकि कई क्रोनिकल बिमारी के साथ साथ लालु फिलहाल पल्मोनरी एडीमा से एक ग्रसित हैं। वाले डॉक्टर फिलहाल इसी बीमारी को ठीक करने में जुटे हुए रिम्स एम्स में स्रिफ्ट किया जाने के बाद फिर से उनका मेडिकल टेस्ट कराया था आरजेडी सुप्रीमों को फिलहाल कार्डिक इंटेंसिब केर यूनिट में रखा गया है एम्स के प्रसित कार्डि से बाहरी लोगों को मिलने पर मना ही रखी गई है डॉक्टर का कहना है कि कोरोना संक्रमन को देखते वे हमने एतिहात तौर पर लोगों से मिलना जुलना रोका है डॉक्टर राकेश यादव के मुताबिक फिलहाल लालू यादव कुछ देर तक बातचित करने और बैठने म और ना ही वेंटिलेटर की जरूरत है